हलो दोस्तों स्वागत आप सभी का हमारे उनलाइन चैनल अराध्या अरेस अकेडमी में दोस्तों राजस्तान पुलिस कॉंस्टेबल बरती 2019 के सेलेबस के अकोडिंग राजस्तान बुगोल की क्लास स्टार्ट की गई थी जिसमें अपनी तीन क्लास है वो कंप्लीट हो चुकी है आज दोस्तों इसमें चोथे नंबर की क्लास है तो दोस्तों पिछली अगर तीन क्लास नहीं देखी है तो जरूर देखें दोस्तों आज की कलास है राजस्तान में भोगुलिक इस्तल आकरतियों के नाम टीक है वीडियो को पूरा देखना है और दोस्तों मेरे साथ चलोगे तो दोस्तों गारन्टी के साथ मैं कह रहा हूँ कि आपको राजस्तान पिलिस में लगने से कोई नहीं रौक सकता ठीक है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें बैल आइकन को प्रेस जरूर करें वीडियो को लाइक और शेयर भी करें ठीक है रोजना दोस्तों अपनी कलास रहेगी 6 से और 10 बजे के बीच में ठीक है साम को यह आपको याद रखना है और पिछले वीडियो अगर नहीं देखे हैं तो आप अले लिस्ट में जाके वहाँ से देख सकते हैं ठीक है चलो स्टार्ट करते हैं आज की कलास अपने सबसे पहले बुगोल क्या है बुगोल के बारे में पढ़ लिया था उसके बाद में दोस्तों हम अपने जो इसकी उत्पत्ती हुई थी उत्पत्ती के बारे में पढ़ा उसके बाद में राजस्तान में अकसांस देशांतर पढ़ा उसकी सीमा पढ़ी ठीक है पाकिस कि अजित्षान कि एतियासिक इस्तानों एवां भोगोलिक इस्तला करतियों की वर्तमान इस्तती के बारे में आज अपन पढ़ेंगे, ठीक है? तो दोस्तों देखना आपको नाम बता रहा हूँ तो देखो इसमें वागड नाम आ रहा है एक है वागड और एक है बागड ठीक है एक है वागड और एक है बागड क्या फरक है इसमें सिरफ वै और बैका फरक है ठीक है देखो वागड किसे कहते हैं वागड कैते हैं राजस्तान का दक्षणी भाग जिसमें बासवाडा डूंगरपूर परताबगड सामिल है और यहांपर वागडी भासा है वो बोली जाती है तो दोस्तों आप सभी को पता चल गया होगा कि वागड है वो राजस्तान में किसे कहते हैं तो दोस्तों वहें राजस्तान का वहें दक्षनी भाग जिसमें बांसवाडा, डूंगरपुर और प्रताब गड़ आता है उस चेतर को वागड कहते हैं और वहां पर वागडी बासा बोली जाती है उसके बाद में दोस्तों दूसरा देखो इसमें बागड बागड में क्या है तो देखो बागड है ये अरावली का पस्मी भाग जिसका विस्तार पाली नागोर शिकर जुन जुनु अरावली का पस्मी भाग जिसका विस्तार पाली, नागोर, सिकर, जुन्जुनु ये जो छेतर है ये दोस्तो बागड कहलाता है ठीक है बागड है वो कौन सा छेतर है तो पाली, नागोर, सिकर, जुन्जुनु वाला छेतर है ये बागड कहलाता है समझ में आ गया होगा आपको उसके बाद में दोस्तों दूसरा नंबर का पॉइंट देखो वो है राठी अब राठी किसको कहते हैं तो दोस्तों आप सभी को पता है राठी है वो एक गाय की नसल भी पाई जाती है ठीक है? तो देखो राठी छेतर है वो क्या है? तो देखो बिकानेर जैसलमेर बाड मेर का छेतर जहां वर्सा 25 सेंटेमेटर से कम होती है उसको कहते हैं दोस्तों राठी बिकानेर जैसलमेर बाड मेर का छेतर जहां वर्सा 25 सेंटेमेटर से कम होती है वो कहलाती है दोस्तो राठी ठीक है इस चेतर में राठी नाम की गाय की नसल भी पाई जाती है ठीक है समझ में आ गया कि राठी क्या है तो राठी एक गाय की नसल है और राठी विकानेर जसलमेर बाडमेर का ऐसा चेतर है जहां पर वर्षा है वो 25 सेंटेमिटर से कम होती है तो वो राठी चेतर खेलाता है अब दूसरा इसके अंदर देखो राठ ये तो है राठी ये है राठ कोश्टक में दोस्ता आपको यहां पर दिख रहा होगा अहिरवाट तो ये है राठ और ये है राठी राठी मैंने आपको बता दिया राठ क्या है देखो इसमें जैपूर की कोट पूतली तैसील और अलवर की बानसूर तैसिल को इसमें सामिल किया जाता है अहिरवाटी ठीक है यानि कि यादव होते हैं ठीक है यादव वाला चेतर है ये वाला तो दोस्तो राठ राठ किसको कहते हैं तो जहपूर की तो कोटपोटली तैसिल है और अलवर की बांदसूर तैसिल इनको इस राठ छेतर के अंदर सामिल किया गया है दोस्तों यहें यादव वन्स द्वारा सासित छेतर है यहें यादव वन्स द्वारा सासित छेतर है मेरे एक गुरुजी थे, डॉक्टर परमोध यादव वो भी दोस्तो यादवी ही थे और वो भी कोट पूतली के साइड के ही थे ठीक है तीन नंबर का जो प्रिशन है मेरू मेरू देखो अरावली को कहा जाता है मेरू किसको कहा जाता है अरावली को कहा जाता है मेरू जो राजस्तान का प्राचिंतम भोतिक भाग है तथा गोडवान लेंड द्वारा निर्मित है मेरू किसको कहते हैं तो दोस्तों अरावली को कहते हैं मेरू का मतलब जैसे मेरू दंड होती है यानि कि रीड के अड़ी होती है तो राजस्तान में जो रेड के अड़ी है वो अरावली है, ठीक है? तो दोस्तों अरावली को कहा जाता है मेरू ठीक है और राजस्तान का प्राचिंतम भोतिक भी भाग है और गोड़नवाला लेंड द्वारा निर्मित है याद रखना इस चीज़ को एक है मेरू और दूसरा है मरू मरू क्या है तो दोस्तों मरू देखो राजस्तान के पस्मी भाग को मरू कहा जाता है जिसका निर्मान तेठी सागर के इस्तान पर हुआ है जैसे मरू कांतर, मरुस्थल ठीक है तो दोस्तों ये नाम है ये मरू मरू तो है राजस्तान का पस्मी भाग जिसको अपन मरुस्तल के नाम से जानते हैं और ये है दोस्तो उपरवाला वो है मेरू मेरू का मतलब रेडिकेड़ी यानि की अरावली ठीक है व्याद रखना इस चीज़ को अब ये आगया दोस्तो तोरावाटी ये हमारा चेतर आगया है तोरावाटी काहतली नदी का अपवा चेतर जिसका विस्तार सिकर एवं जुनुनु में है तौरावाटी यानि कि यहाँ पर तौरो के 32 गाओं है तौरवन्स का एक गड़ है तौरावाटी और इसको तौरावाटी के नाम से जानते हैं तौरावाटी है यह कातली नदी का अपवाद छेतर है जिसका विस्तार सिकर एवं जुनुनु में है ठीक है यहाँ तवरवन्स द्वारा सासित परदेश है यहाँ जो छेतर है यह तवरवन्स द्वारा सासित परदेश है याद रखना दोस्तों मेरे गर के आगे भी फिकाणा तौरावाटी लिखा हुआ है। देखो सेखावाटी। सेखावाटी के अगर अगर बात करें, तो इसमें चूरू, सिकर, जुन, जिले सामिल होते हैं सेखावाटी के अंदर। और यहां मुख्यते, सेखावतों का साशन रहा है। शेखावाटी जिसमें चूरू जुन जुनोज सीकर जिले सामिल है और यहां मुख्यत शेखावतों का शाषन रहा है नेक्षिट एं, शिक्स नमर्प्रेश में देखो एक है बोराट ठीक है और एक है बोमट एक है बोराट और एक है बोमट बोराट तो दोस्तो उदैपुर की गोगुंदा पहाड़ी वे राजसमंद की कुमबलगढ पहाड़ीों के बीच का पठार को कहते हैं दोस्तो क्या तो ये बोराट का पठार केते हैं आपने सुना होगा बोराट का पठार है ये कहां पर इस्तित है तो दोस्तो उदैपुर की गोगुंदा पाहडी और रादसमंद की कुंबलगट पाहडी के बीच का जो पठार है वो बोराट का पठार कहलाता है और यहां अब समझ में आ गया होगा बोराट और बोमट में अब दोस्तो साथ नमबर का देखो इसमें एक है मतस्य और एक है मतस्य संग तो मतस्य क्या है मतस्य देखो अलवर का दक्षनी पस्मी भाग जिसे मतस्य कहा जाता है जिसकी राजदानी बैराट विराट नगर थी ठीक है समझ में आ गया होगा आपको जो मतस्य है ये अलवर का दक्षनी भाग है जिसे मतस्य कहा जाता है और इसकी राजदानी बैराट यानि की विराट नगर थी मतस्य संग के बारे में अगर अपन बात करें तो देखो राजस्तान के एकिकरन के पर्थम चरन को मतस्य संग कहा जाता है जिसका गठन है वो 18 मार्च गुनी 48 को हुआ था जिसमें जिले सामिल हैं A, B, C, D यानि कि अलवर, बरतपुर, दोलपुर और करोली ये चार जिले हैं वो दोस्तो इसमें सामिल हैं किसमें? तो दोस्तो मतस्य संग में नेक्स्ट है, आर्ट नमबर का प्रस्थन है, इसमें देखो मारवाड और एक है मेवाड मारवाड और मेवाड तो मारवाड में देखो क्या-क्या है? तो राजस्तान के पस्म संभाग राजस्तान के पश्षिम संभाग को मारवाड कहा जाता है जहां मुख्यत मारवाड ही बोली जाती है जोद्पुर के जो जोद्पुर आसपास के छैतर को दोस्तों मारवाड केते हैं में नागोर आता है जसल में राता है थीक है बाड में राता है तो इसको मारवाड प्रदेश का आ जाता है और यहां पर मारवाडी बोली बोली जाती है मेवाड मेवाड के बारे में दोस्ता आप सबी को पता होगा कि मुख्यत है उदैपूर चितोडगड एवं आंसिक राज दुबार देखो मेवाड मुक्यत है उदैपूर चितोडगड एवं आंसिक राजसमंद एवं भीलवाड़ा को मेवाड कहा जाता है तो दोस्तों मेवाड है मेवाड का जो छेतर है वो उदैपूर चितोडगड राजसमंद भीलवाड़ा का जो छेतर है उसको मेवाड कहा जा तो मुक्यत है अजमेर एवं राजसमंद को मेरवाड़ा कहा जाता है, जो मारवाड एवं मेवाड को जोड़ता है, ठीक है, नेक्स्ट है, तेखो मेवात और मेवल, मेवात है, मेवात किसको कहते हैं, तो मेवात अलवर भरतपुर जिले को कहा जाता है, मेवात, जहां मेव जाती रहती है, ठीक है, जहां पर मेव जाती रहती है, उस चेतर को मेवात कहते हैं, और मेव जाती कहा रहती है, तो अलवर भरतपुर में, मेवल, मेवल दोस्तो डुंगरपुर एवं बास्वाड़ा के बीच के जो पहड़ी छेतर है, उसको मेवल कहा जाता है ब्रजनगर, ब्रजनगर है ये दोस्तो जालरा पातन का प्राचीन नाम है, ब्रजनगर ठीक है, देखो इसमें जो अकसर का ध्यान रखना इस वाले ब्रज के अंदर क्या है नीचे, ठीक है और उस वाले ब्रज के अंदर क्या है तो ये देखो ये ब्रजनगर है तीक है याद रखना ये ब्रजनगर है ये जालरा पाटन का प्राचीन नाम है और ये कि ये ब्रिजनगर है ये दोस्तो बरतपुर का छेतर जो यूपी से सहलेगन है तीक है तो ये ब्रजनगर है याद दोनों के दोनों को उसके बाद में दोस्तों 11 नमबर का है वो है योद्दे छेतर योद्दे छेतर है वो किसको कहते हैं तो राजस्तान के उत्री भाग को कहा जाता है योद्दे छेतर जिसमें गंगानगर एवं हनुमानगर जिले सामिल है राजस्तान के उत्री भाग को का जाता है योद्दे छेतर जिसमें गंगा नगर एवं हनुमान गड़ जिले सामिल है उसके बाद में दोस्तों बारा नमबर पे आता है थली थली है ये किसको कहते हैं तो आप सभी को पता है कि मरुस्तल का उंचा उठा हुआ भाग मरुस्तल का उंचा उठा हुआ भाग जिसका विस्तार विकानेर वैचूरू में है दोस्तों उस भाग को थली कहते हैं और इस छेतर में कोई नदी नहीं बहती है एक है थली थली मैंने आपको बता दिया विकानेर वैचूरू के छेतर को कहते हैं एक है तली तल्ली क्या है तो दोस्तों बालु का इस्तूप के बीच का नीचा भाग तल्ली कहलाता है बालु का इस्तूप है मरुस्तल में पाए जाते हैं तो इस बालु का इस्तूप के बीच का जो नीचा भाग है उसको तल्ली कहते हैं जिसमें पलाय जिलों का निर्मान होता है, ठीक है, जिसमें पलाय जिलों का निर्मान होता है, अब दोस्तों आगे चलते हैं, तेरा नंबर का, उसमें देखो जांगल परदेश, जांगल परदेश किसको कहते हैं, तो आप सबी को पता है, जांगल परदेश मुख्यत विकाने एवं जोदपूर का जो उत्री बहाग है जहां कंटीली वनस्पति पाई जाती है उसको कह जाता है दोस्तो जंगल पृदेश और इस छेतर की राजदानी है वो आहीच 70 पृद थी जंगल पृदेश की राजदानी कौन शे थी अहीच 70 पृर नागौर ठाएं Bible exists कि उसके बाद में देखो ऊजरी नमबर का, अही चतरपुर। तो दोस्तों यह नागोर का प्राची नाम है, और यह जांगल परदेश की राज़दानी है। उसके बाद में देखो, सपाद लक्स, 15 नमबर का, सपाद लक्स, सपाद लक्स है, ढूंड नदी के छित्र को ढूंडान कहा जाता है इसमें सामिल जिले जैपुर दोसा टोक है इसमें सामिल जिले हैं वो जैपुर दोसा और टोक तीक है उसके बाद में देखो दोस्तो कुरू कुरू अलवर के उत्री भाग को कुरू कहा जाता है जिसकी राजदानी इंदरप्रस्त यानिकी वर्तमान दिल्ली थी कुरू किसको का जाता है तो दोस्तो कुरू प्रदेश अपने नाम सुना होगा तो कुरू है ये अलवर के उत्री भाग को का जाता है जिसकी राज़दानी इंदर प्रस्त यानि की वर्तमान दिली थी 18 नमबर काता है दोस्तो इसमें सूर्षेन सूर्षेन जन्पद का अपने नाम सुनाई ही होगा तो राजस्तान के पूर्वी भाग को सूर्षेन कहा जाता था दाजिस्तान के पूरवी भाग को सूर्षेन कहा जाता था जिसका विस्तार वर्तमान में भरतपूर करोली दोलपूर में है ठीक है और इसकी राजदानी मतूरा थी तो सूर्षेन जनपद की जो राजदानी थी वो कौन से थी तो मतूरा थी दोस्तो ठीक है ठीक है और सारे के सारे यानि कि भरतपूर करोली दोलपूर ये दोस्तों सूरुसेन में आते हैं ठीक है और डांग छेतर के अंदर कौन-कौन से आते हैं तो देखो करोली दोलपूर और स्वाई मादपूर ये डांग छेतर के अंदर आते हैं याद रखना इन तीनों को अलग लगे हैं ठीक है उसके बाद में मैं आपको बता रहा हूँ कि डांग छेत्र है डांग छेत्र चंबल नदी के बीहड छेत्र को डांग छेत्र कहा जाता है इसमें सामिल जिले है करोली दोलपूर एवं सवाई मादपूर ठीक है इसमें सामिल जिले कौन-कौन से है तो इसमें क कहा जाता है इसके बाद में दोस्तों किस और चित ने रया है होता है। तो दोस्तों सीवी परदेश है ये उदैपुर और चितोडगड में है जहां मुख्यत है सीवी जाती निवास करती है और इसकी राजदानी है वो माद्यमिका जो वर्तमान नगरी चितोडगड में है ठीक है याद रखना नेक्स्ट चंद्रावती तो दोस्तों चंद्रावती है ये शिरोई का जो प्राचीन नाम है और चंद्रावती सब्वेता से भुकम प्रोधी इमारते मिली है ये चंद्रावती छेतर है ये दोस्तों आबुरोड से जब अपन पालनपूर की तरफ सलते हैं तो मात्रे और मात् ठीक है आप रोड से 10 किलोमेटर आगे चंदरावती आती है और यहाँ पर चंदरावती सब्वेता का उद्वव भी हुआ है इसमें भुकम प्रोधी मारते भी मिली है तेविस नंबर का है जबालीपूर जबालीपूर है ये दोस्तों जालोर का प्राची नाम है क्या जबाली रिशी की कर्म इस्तली रही है इस छेतर में जालव रक्सों की परदानता पाई जाती है और जालव रक्सों की परदानता के कारण ही दोस्तों इसका नाम है वो जालोर पड़ा था और जबालीपूर है वो जालोर का प्राची नाम था ठीक है अब देखो पीलो भालो यानि क पीलो भीलो पीलो भालो या पीलो भीलो तो दोस्तों राजस्तान के जालोर के भीनमाल छेत्र को दोस्तों चीनी यातरी हेंसान ने अपनी पुस्तक सी यूकी में कहा है तो हेंसान हर्सवर्दन के काल में आये थे बारत ठीक है और हेंसान ने अपनी पुस्तक सी यूकी इनकी पुस्तक का नाम है सी यूकी इस पुस्तक में दोस्तों जालोर के जो भीनमाल छेत्र है उसको पीलो भीलो के नाम से कहा गया है यानि कि पीलो भीलो की संग्या दी गई ह 25 नमबर का है मांड तो दोस्तो जैसलमेर छेतर को मांड कहा जाता था इस छेतर की मांड गाई की प्रसिद थी मांड है ये जैसलमेर छेतर को कहा जाता था और इस छेतर की मांड गाई की है वो प्रसिद थी वल वल क्या है तो दोस्तो जैसलमेर में मांड के चारों और के छेतर को कहा जाता था वल ठीक है याद रखना इसको भी मेवल मेवल दोस्तों डूंगरपुर वे बांसवड़ा जिलों के सीमावरती छेतर पर फैली पहाड़ियों को मेवल कहते थे तो अभी थोड़ देर पहले भी मैंने आपको बताया था दूंगरपुर वे बांसवड़ा जिलों के सीमावरती छेतर पर फैली पहाड़ियों को मेवल कहते हैं उसके बाद में दोस्तों 28 नमबर का आता है अपना इसमें मुकंद वाड़ा की पहाड़ियां तो दोस्तों मुकंद वाड़ा की जो पाड़ियां है वो कहां तक है कहां से कहां तक है तो ये पाड़ियां है ये कोटा जालावाड से जालरा पाटन तक है कोटा जालावाड से जालरा पाटन तक है और इस पर अबली मीनी का महल बना हुआ है मुकंदवाडा की पाहडी पर ठीक है और जिसे राजस्तान का दूसरा ताजमेल भी कहते है यानि कि राजस्तान का दूसरा ताजमेल है वो किसे कहते है तो अबली मीनी का महल को राजस्तान का दूसरा ताज महल कहते हैं तो दोस्तों यह हो गई जो राजस्तान के जो विबिन छेतरों के जो नाम दिये गए थे वो हैं तीक है इसमें मैंने आपको बता दिया लगबग गुंटी 28 तो दोस्तों यह हैं और इसमें दो-दोकर के नाम ओर भी है, तो दोस्तों करीबन 14 के आसपास हो गए हैंगे, जिसमें जो चेत्र हैं, राजस्तान की इस्तला करतियों की वर्तमान इस्तती है ये, तो कल अपन राजस्तान की संबागी व्योस्ता पड़ेंगे, तो दोस्तों बने रहे है आराध आरास अकेडमी के साथ में और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं दोस्तों नेक्ट वीडियो में जै हिंद जै भारत